नरेंद्र मोधी एक छोटी मांसिक्ता के और बड़े छोटे दिल के आदमी है और इसका प्रमाण वो खुद ही बार बार दे देते हैं एक बात और भी है कि छोटे मन के लोगों से बड़ी बातों की उम्मीद नहीं करनी चाहिए आज इस पतंत्ता दिवस समारों पर नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को पाचवी लाइन में बिठा कर नरेंद्र मोधी आपने अपनी कुंठा तो दिखा दी लेकिन इससे राहुल गांधी को कोई फर्क नहीं पड़ता है कोई फर्ट नहीं पड़ता है कि वो पाँचवी रों में बैठे या पचासवी रों में बैठे वो जननायक है और उसी शिद्दत से लोगों के मुद्दे उठाएंगे जैसे वो उठा रहे हैं लेकिन ये दिखाता है कि आप और आपकी सरकार के मन में लोगतंत्र के लिए लोगतंत्रिक परंपराओं के लिए नेता प्रतिपक्ष के लिए तनिक भी इज़त नहीं है क्योंकि सच ये है कि नेता प्रतिपक्ष की rank cabinet मंत्री की होती है पहली रो में सारे cabinet मंत्री बैठे हुए थे लेकिन नेता प्रतिपक्ष राहुन गाधी को ही 5위 रो में नहीं बठाया गया खर्गे जी के लिए भी सीट जो थी वो 5위 रो में ही थी एक बेवकुफी का बयान रक्षा मंतराले की और से आया है ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि हम ऑलम्पिय gouvernement कोakah और संब्रावाँ बेना चाहते थे तो आपके बयान जो है वो आपकी कलाई और खोल रहा है तो बयान ना दीजिए इससे बहतर होगा नेता प्रतिपक्ष लोकतंत्र में इसलिए जरूरी है क्योंकि वो सरकार को जवाब दे बनाता है वो सरकार को कटगरे में खड़ा करके लोगों के मुद्दे उठाता है असलि तो आप उनसे आखें चुराते हैं लेकिन कोई फरक नहीं परता आप पांचवी रो में बठाईए या पचासवी रो में राहुल गाली फिर भी राहुल गाली रहेंगे लेकिन ये करकर एक बार फिर से आप लोग कितने छोटी मानसिक्ता के छुद्र बिलकुल चुहे के कल इगा थैंधो आप लिएगा लिए करई में लोग एको लिए., या विए एकिना लोग ख़ूफपअ का बाते हैं